हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सबका आज के वीडियो में। आज हम पढ़ने जा रहे हैं आठ मार्च दो हज़ार तेईस के करंट अफेयर्स। तो जल्दी से निकालें अपना पेपर पेन एंड करें वीडियो के साथ में ही अपनी नोट्स मेकिंग स्टार्ट। आज की फर्स्ट न्यूज़ है first edition of naval commanders conference. जो नेवी के कमांडर्स हैं उनकी पहली कॉन्फ्रेंस हो रही है, मतलब कॉन्फ्रेंस का पहला एडिशन, पहली बार इस तरह की कॉन्फ्रेंस हो रही है। इस लाइन का मतलब ये है। तो वो स्टार्ट हुई है कहाँ पे? I N S Vikrant पे, India's first indigenous aircraft carrier. Indigenous मतलब जो इंडिया ने खुद बनाया है, I N S Vikrant. इसके ऊपर ये मीटिंग हो रही है। आप इस पॉइंट को यहाँ पे देखिए, its first phase is being held at sea, मतलब समुद्र में हो रही है किसी पर्टिकुलर लोकेशन, जैसे होता है ना हम सिटी पढ़ते हैं, बेंगलुरु है, कोलकाता है, चंडीगढ़ है, दिल्ली है, ऐसे में नहीं हो रही है, सी में हो रही है I N S Vikrant पे। क्यों हो रही है, यहाँ पे क्या डिस्कस करेंगे? To discuss important strategic issues at the military strategic level. Military से रिलेटेड जो भी इश्यूज हैं, है ना, वो सब यहाँ पे डिस्कस किए जाएंगे। Addressed by defence minister Rajnath Singh, मतलब इसको एड्रेस किसने किया? डिफेंस मिनिस्टर जो थे राजनाथ सिंह। एड्रेस आप समझते हैं ना कि इनिशिएट किया उस तरह से, ठीक है। चलिए अब हम पढ़ते हैं आज की second news. State which released a unique cover for the department of post. ऐसी कौन सी स्टेट है जिसने रिसेंटली एक अलग से कवर रिलीज किया है पोस्ट पोस्टल डिपार्टमेंट जो है उसके लिए? तो वो है सिक्किम। और इस कवर का नाम क्या है? Go green go organic. अब गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक अगर इस तरह से आता है क्वेश्चन, है ना, तो आप उसमें तुक्का भी लगा सकते हैं सिक्किम, क्योंकि जो सिक्किम है it has the title of first hundred percent organic state in the world. पूरी दुनिया में पहली पूरी तरह से ऑर्गेनिक स्टेट जो है, हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक स्टेट कौन सी बनी है? सिक्किम। तो अब जो इन्होंने कवर रिलीज किया है अपने पोस्टल डिपार्टमेंट के लिए वो है गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक, ठीक है। चलिए थर्ड न्यूज पढ़ते हैं। Special governance camps organised by in at, मतलब स्पेशल गवर्नेंस कैंप्स जो हैं जम्मू एंड कश्मीर में ऑर्गेनाइज किए गए हैं। किसने किए हैं? लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने। कहाँ पे किए हैं? स्पोर्ट्स स्टेडियम है भौर कैंप में, वहां पे किए हैं। तो याद रखना है जम्मू एंड कश्मीर में ये स्पेशल गवर्नेंस कैंप्स ऑर्गेनाइज किए गए हैं, वहां के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने ऑर्गेनाइज किए हैं, स्पोर्ट्स स्टेडियम भौर कैंप में ऑर्गेनाइज किए हैं, ठीक है। चलिए अब हम पढ़ते हैं आज का फोर्थ पॉइंट। तो कुछ अवार्ड्स दिए गए हैं, है ना, उनके बारे में हमें पढ़ना है। B B C Indian sports women of the year award किसे दिया गया है? मीराबाई चानू वेट लिफ्टर हैं। B B C life time achievement award किसे दिया गया है? Pritam Siwach. B B C para sports women of the year Bhavina Patel and B B C emerging player of the year boxer Nitu Ghanghas. अब ये नाम आपने याद रखने हैं क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनता है, ठीक है।
चलिए अब अगर हम इंपॉर्टेंस की बात करें तो फोर्थ पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट था, special governance camps Jammu and Kashmir में लगाए गए हैं, ये इंपॉर्टेंट था। किसने जो है पोस्टल डिपार्टमेंट के लिए एक अलग सा कवर रिलीज किया है, गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक, ये पॉइंट भी आपका इंपॉर्टेंट है। और पहला तो इंपॉर्टेंट है ही क्योंकि पहली बार नेवल कमांडर्स कमांडर्स जो है उनकी कॉन्फ्रेंस हुई है, ठीक है। तो आप बस अपने नोट्स मेकिंग पे फोकस बना के रखें, नोट्स बनाते रहें। डेली मैं अलग अलग जगह से पॉइंट्स कलेक्ट करके लाती हूँ, तो आप इस चीज़ का फ़ायदा उठाएं, आपको अलग अलग जगह भटकना नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर आप अलग अलग जगह पे जाएंगे भी तो आपको सेम यही पॉइंट्स मिलेंगे, या थोड़े बहुत हो सकता है और भी मिल जाएं, बट प्रोबेबिलिटी है कि यही पॉइंट्स मिलेंगे, ठीक है। तो बस अपने नोट्स पे फोकस रखें। एंड चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधे चलते हैं अपने नेक्स्ट पेज की तरफ। आज का फिफ्थ पॉइंट है phase one of Bengaluru safe city project inaugurated by. पहला phase Bengaluru safe city project का इनॉग्रेट किया गया है, ठीक है, उद्घाटन इसका किया गया है। किसने किया है? जो हमारे यूनियन होम मिनिस्टर हैं अमित शाह, उन्होंने किया है, ठीक है। सिक्स न्यूज की तरफ चलते हैं। सी बी I P award दो हज़ार बाईस, सी बी I P award दो हज़ार बाईस ये रिसीव किया है एन टी पी सी ने, मतलब नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन को ये अवार्ड दिया गया है। क्यों दिया गया है? For outstanding contribution in power generation. Electricity ये प्रोड्यूस करते हैं तो उसमें जो भी इनका कॉन्ट्रीब्यूशन है काफी अच्छा है, तो उसलिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। प्रेजेंटेड बाय, ये अवार्ड प्रेजेंट किसने किया है? यूनियन मिनिस्टर जो है आर के सिंह, उन्होंने किया है। Now N T P C जो है इसको ये अवार्ड दिया गया है because it is committed to generate power responsibly and sustainably. बहुत अच्छे से पावर जनरेट कर रहे हैं, है ना, जितना इनको टारगेट दिया गया है उतना उतना कर रहे हैं, मतलब अपना टारगेट मीट कर रहे हैं, सस्टेनेबिलिटी जो है प्रोड्यूस कर रहे हैं पावर, तो इसलिए इनको ये अवार्ड दिया गया है, याद रखना है। सी बी I P award दो हज़ार बाईस N T P C for outstanding contribution in power generation, ये भी आ सकता है वहां पे कैटेगरी, कौन सी कैटेगरी में दिया गया है, and presented by whom? Union minister R K Singh, ठीक है। चलिए सेवेंथ पॉइंट देखते हैं, chairperson of Central Electricity Regulatory Commission C E R C. C E R C के चेयरपर्सन कौन बने हैं? जिष्णु बरुआ बने हैं। ये मैंने अपनी कम्युनिटी पोस्ट के थ्रू भी बताया था, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पे एक एक्सरसाइज की बात की जा रही है तो उसके बारे में हल्का सा देख लेते हैं। Now U S A is hosting war planning exercises in, U S A host कर रहा है वॉर प्लानिंग एक्सरसाइजेस कहाँ पे? जर्मनी में। अब क्यों होस्ट कर रहा है जर्मनी में, क्या सिस्टम है और ये वॉर प्लानिंग एक्सरसाइजेस क्या होती हैं वो थोड़ा सा देखते हैं। To help Ukrainian military officials to take effective battlefield decisions in the next phase of Russia Ukraine conflict. जो रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, रशिया अटैक कर रहा है, तो उसमें यूक्रेन के जो मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं कैसे अपने डिसीजंस जो है वो बेटर वे में ले सकते हैं, तो उनकी एक तरह से ट्रेनिंग आप कह सकते हैं इसे, ठीक है। नाइन्थ पॉइंट देखते हैं, best player of the year. Best player of the year but किस में, कौन सी गेम में, है ना, तो by Asia chess federation. So Asia में चेस का बेस्ट प्लेयर कौन बना है according to Asia chess federation, तो वो बने हैं डी गुकेश, ये एक इंडियन ग्रैंड मास्टर हैं, ठीक है।
देखिए सारे छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, फटाफट से मैं कवर करवाने की कोशिश कर रही हूँ, तो आप बस थोड़ा सा फोकस बना के रखें, नोट्स बनाते रहें, काफ़ी अच्छी प्रिपरेशन आपकी मेरे साथ यहाँ पे हो जाएगी। नाउ आज का टेंथ पॉइंट है, यहाँ पे एक एक्सरसाइज की बात हो रही है, नाम से लग रहा है एक्स एक्स वाले जो होते हैं मतलब एक्सरसाइज है ना। फिंजेक्स दो हज़ार तेईस क्या है? A joint military exercise. हमेशा कहती हूँ एक पेज के तीन पोर्शन कीजिए, पार्टीशंस कीजिए, एक साइड पे नेवल एक्सरसाइज, आर्मी एक्सरसाइज और एयरफोर्स एक्सरसाइज, इस तरह से लिखें। वहां पे नाम लिखें किस किस के बीच में होती है वो लिखें, क्योंकि एक्सरसाइज जो मिलिट्री है वो मिलिट्री एक्सरसाइज ही रहेगी, जो एयरफोर्स एक्सरसाइज है वो एयरफोर्स ही रहेगी, जो नेवल या मैरीटाइम एक्सरसाइज है वो मैरीटाइम एक्सरसाइज ही रहेगी। जिन दो कंट्रीज के बीच में होती है उन दो के बीच में ही रहेगी। डिफरेंस क्या आता है? अब जैसे ये है हमारी मिलिट्री एक्सरसाइज है, इंडिया और फ्रेंच आर्मी, मतलब इंडिया और फ्रांस के बीच में होती है, तो एक साल इंडिया में होगी, एक साइड फ्रांस में होगी, बस इतना सा है। तो आपको पता होना चाहिए कि एक्सरसाइज है किस तरह की, किन दो कंट्रीज के बीच में होती है, ठीक है। नाउ यहाँ पे फ्रिंजेक्स की बात कर रहे हैं, मिलिट्री एक्सरसाइज है, इंडिया और फ्रांस के बीच में हो रही है। थीम क्या रहा इसका, ये भी इंपॉर्टेंट है। सो, इसका थीम रहा humanitarian assistance and disaster relief operations in a contested environment. कहीं पर अगर जरूरत पड़ती है तो मानवता के फॉर्म में वहां पे असिस्टेंस प्रोवाइड करवाना, कोई डिजास्टर आई है तो वहां पे रिलीफ मेजर्स प्रोवाइड करवाना, ये सब इसके लिए एक्सरसाइज की गई है। अब इंपॉर्टेंस की बात करें, यहाँ हमने एक्सरसाइज की बात की है, यहाँ हमने best player of the year की बात की गई है एशिया चेस फेडरेशन के हिसाब से डी गुकेश, ये भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे वॉर प्लानिंग एक्सरसाइजेस कंडक्ट करवाई जा रही है ताकि यूक्रेन जो है उनके जो मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं उनको डिसीजंस मेकिंग में थोड़ा अच्छा बनाया जा सके। यहाँ पे एक अपॉइंटमेंट हुई है, इसके ऊपर बात करें, एक अवार्ड की बात की गई है जो कि एनटीपीसी को दिया गया है, सी बी I P award. और उसके अलावा जो फेज वन है बेंगलुरु सेफ सिटी प्रोजेक्ट का, इसकी बात की गई है, है ना। तो देखिए सारे के सारे पॉइंट्स जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप बस नोट्स बनाएं और अपने जो स्टडी है उस पर फोकस करके रखें। मैंने मैक्सिमम पॉइंट्स यहाँ पे कवर करने की कोशिश की है। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए सीधे चलते हैं अपने नेक्स्ट पेज की तरफ। आज का इलेवेंथ पॉइंट है संतोष ट्रॉफी वॉन बाय। ये जो संतोष ट्रॉफी है कौन जीता है? कर्नाटका जीता है बाय डिफीटिंग मेघालय, मेघालय को हरा के। This is the seventy ninth national football championship. Seventy nine जो है नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप है, कहाँ पे हुई? At the King Fahd International Stadium Riyadh. Santosh trophy है ना, इसी को हम seventy nine national football championship भी बोलते हैं। रियाद में हुई है और पहली ट्रॉफी जो है, मतलब first trophy for Karnataka since nineteen sixty eight nineteen sixty nine, ये आपको याद करने की जरूरत नहीं है। उन्नीस सौ अट्ठासठ के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि कर्नाटका इस ट्रॉफी को जीता हो, ठीक है। चलिए अब हम पढ़ते हैं आज का twelfth point, fifty third district of M P. इसका मतलब ये है कि मध्य प्रदेश जो है वहां पे एक नया डिस्ट्रिक्ट बना है। अभी तक बावन डिस्ट्रिक्ट थे, अब तिरपन हो गए हैं। फिफ्टी फिफ्टी थर्ड डिस्ट्रिक्ट बना है। कौन सा बना है? माओगंज बना है। Earlier it was a tehsil of Rewa district. जो रेवा डिस्ट्रिक्ट है उसकी पहले तहसील थी, अभी अपने आप में डिस्ट्रिक्ट बन गया है। और ये चीज अनाउंस किसने की गई है? किसने की है? मध्य प्रदेश के जो सी एम है शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने ये अनाउंस किया है, ठीक है।
चलिए थर्टीन पॉइंट देखते हैं, the sixth meeting of J W G A C T C. Sixth meeting of, ये क्या है इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। Joint working group on aircraft carrier technology cooperation, इनकी जो है सिक्स्थ मीटिंग हुई है इंडिया में। इंडिया में कहाँ पे? न्यू दिल्ली में, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। आगे चलते हैं, आज हम एक बुक के बारे में यहाँ पे जिक्र पढ़ेंगे, India's vaccine growth story from cowpox to vaccine Maitri. ये एक बुक है, इसका अनावरण किसने किया है? Union minister for health and family welfare doctor Mansukh Mandaviya, इन्होंने इस बुक का अनावरण किया है। ये बुक क्या बताती है? This book elaborates on India's impressive achievement in developing, producing and distributing COVID nineteen vaccines. Covid nineteen के टाइम पे इंडिया ने जो भी इनिशिएटिव लिए, इंडिया के हेल्थ सेक्टर ने जो भी इनिशिएटिव लिए, कोविड नाइनटीन वैक्सीन्स डेवलप की, प्रोड्यूस की, डिस्ट्रीब्यूट की लोगों में, उस सब से रिलेटेड इस बुक में बताया गया है, ठीक है। अब देखिए इसी के साथ वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। हम पहुंच गए हैं आज के लास्ट पॉइंट पे, बट आप देख सकते हैं कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट शायद यही पॉइंट है आज का। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जी ट्वेंटी की लीडरशिप इंडिया के पास है, तो उसके अंदर जितनी भी मीटिंग्स हैं वो इंडिया में हो रही हैं। So the first labour twenty meeting L twenty, L twenty meeting यानी लेबर ट्वेंटी मीटिंग जो है जी ट्वेंटी के अंदर हुई है। कहाँ पे हुई है? अमृतसर पंजाब में हुई है। पहली मीटिंग हुई है। किसने ऑर्गेनाइज किया, किसका मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन रहा इसमें? तो वो है बी एम एस भारतीय मजदूर संघ। बी एम एस भारतीय मजदूर संघ lead national trade union centre for organising the L twenty inception meeting. ये जो है मेन सेंटर था जो ऑर्गेनाइज कर रहे थे लेबर ट्वेंटी इंसेप्शन मीटिंग को, ठीक है। इंपॉर्टेंस की बात करें, ये पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट है। बुक के बारे में हमने पढ़ा, किसने लॉन्च की, ये इंपॉर्टेंट है। फिर हमने पढ़ा कि सिक्स मीटिंग जो है एयरक्राफ्ट करियर टेक्नोलॉजी कॉर्पोरेशन की इंडिया में हुई, ये इंपॉर्टेंट है। New district of M P important है, एंड संतोष ट्रॉफी किसने जीती, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बस हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, हर एक पॉइंट की अपनी इंपॉर्टेंस है। हाँ, कई बार कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो इंपॉर्टेंट नहीं भी हम कह सकते, बट पढ़ने तो पढ़ेंगे, हम कुछ पॉइंट छोड़ तो नहीं सकते। जब हम एक दिन में पंद्रह पॉइंट्स पढ़ रहे हैं तो हम दो तीन एक्स्ट्रा भी पढ़ सकते हैं जो कि लेस इंपॉर्टेंट है, है ना। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तब तो आपको बहुत ही ज्यादा अच्छे से पता है कि क्या करना है। जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को कीजिए प्रेस, सो that मैं जैसे कोई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। प्लस जो भी आपके फ्रेंड्स हैं जो भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके साथ भी मेरे चैनल का लिंक जरूर शेयर करें, so that in hand written notes का उन्हें भी कुछ फायदा हो सके। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपने करंट अफेयर्स पे फोकस करें, अपने जी एस के सब्जेक्ट्स जो भी आप पढ़ रहे हैं उस पर फोकस करें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स देखें। Okay, so see you soon.